हेलो दोस्तों, KLD CLASSES में आपका स्वागत। आपने थंबनेल बहुत ही अच्छे तरह से भी पढ़ा होगा, थोड़ा सा आपको धक्का लगा होगा कि सर अभी तो कह सकते हैं काउंसलिंग करा रहे हैं B.TECH वालों की और दोबारा यही कह रहे हैं कि B.TECH करने वाले कितने परसेंट छात्रों का होता है प्लेसमेंट। हम इस बात पे बात करेंगे, पूरी डिटेल जानकारी आपको देंगे कि कब से इंजीनियरिंग की जो सीटें हैं वो बढ़ा दी गई हैं और कब से सीटों पे सीटें उतनी हैं और कई ऐसे कॉलेज हैं जहां पे कह सकते हैं कि कॉलेज को बंद कर दिया गया। क्यों बंद कर दिया? क्योंकि प्लेसमेंट नहीं हुआ है। इसी के बारे में हम पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में प्रदान करेंगे। आप इसे जो आपका KLD CLASSES official website है उस पर भी जाके आराम से पढ़ सकते हैं। बस आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल या लैपटॉप पे बस लॉगिन करना होगा KLD CLASSES dot M L। उसके बाद आप पूरी जानकारी विशेष प्रकार से आप उस पर पढ़ सकते हैं। देखिए यहाँ लिखा है कि B.TECH की डिग्री लेने वाले आधे से अधिक नौजवानों का कैंपस प्लेसमेंट ना होना बताता है कि इंजीनियरिंग शिक्षा में बुनियादी बदलाव का वक्त आ चुका है। ये कब चेंज होगा, ये आने वाले समय की बात किया जाएगा। तो चलिए मैं आपको पूरी डिटेल इसमें वीडियो में दूंगा कि कैसे कैसे आपको करना होगा। और अगर आप ये कह सकते हैं B.TECH में एडमिशन ले भी लिए हैं या लेने जा रहे हैं तो आप कह सकते हैं कि कुछ ऐसे चीज़ आपको पहले से तैयार करना होगा कि आने वाले समय में आपको प्लेसमेंट या Government Job में कह सकते हैं कि जाने में कोई दिक्कत ना हो। इसके बाद मैं एक और वीडियो बनाऊंगा कि जिसमें आपके अंदर अगर वो क्वालिटी है तो आप गवर्नमेंट भी, गवर्नमेंट क्षेत्र में भी आसानी से नौकरी पा सकते हैं या प्राइवेट में भी पा सकते हैं। तो इसके बाद वो वीडियो अपलोड किया जाएगा। तो सबसे पहले हम इसमें समझते हैं क्योंकि ये पूरा एकदम सर्वे और डायरेक्ट कह सकते हैं कि डाटा इसके साथ दिया गया और ये किसने लिखा है तो आप देख सकते हैं हरिवंश चतुर्वेदी जी के द्वारा लिखा गया है। डायरेक्टर किसके हैं, बिमटेक। आप इनके बारे में जानते भी होंगे, नहीं जानते हो तो नेट पर भी सर्च करते हैं। लिखिए क्या लिखा है, आई देखिए लिखा है कि आईटी इंडस्ट्रीज और जो आपका आईटी होता है ना, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो ब्रांच होता है, और इंजीनियरिंग शिक्षा नेशन उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद के दौर में अर्थव्यवस्था को नई ऊंचाइयों पर पहुंचाया। ये आप समझ सकते हैं कि बिना इंजीनियर के कोई देश नहीं चलाया जा सकता। आप समझ सकते हैं कि सारा योगदान लगभग इंजीनियर का होता है, फिर डॉक्टर का होता है, इस तरह से जो होते हैं पावर, ये सबसे मेन होते हैं। ये भ-, काम तो करते नहीं लेकिन दूसरे से काम कराते हैं, तो इनके अंदर क्या होता है, काम कराने की क्षमता होती है। भारत में एक बड़े मध्यम वर्ग को जन्म दिया। यह एक नया मध्यम वर्ग था जो उदारीकरण और वैश्वीकरण के दौर से दौर में हर खुशी को हासिल करने के लिए आत्मविश्वास से क्या था, सरोवर था। सरोवर मतलब क्या हो गया, एक तरह से हर काम को करने के प्रति एक तरह से उसके अंदर लगन था, इच्छा था कि मैं इसे इस तरह से कर सकता हूँ, मैं इसको इस तरह से बना सकता हूँ, मैं कुछ नया करूँगा जिससे जो देश हो और हमारा भी डेवलपमेंट हो पाएगा। यहाँ पे लिखा भी है कि छोटे बड़े शहरों के युवक युवतियों इंजीनियरिंग क्षेत्र शिक्षा के माध्यम से मोटी तनख्वाह पर इन्फोसिस, टीसीएस और विप्रो जैसी कंपनियों में नौकरी कर रहे थे। ये होता अभी भी हो रहा है, ऐसा बात नहीं है कि और जो पैकेज है वो कम मिला। पैकेज आज भी बहुत ही बड़े बड़े पैकेज मिलते हैं। आप समझ सकते हैं कि हर बार जो आईआईटी के जो टॉपर होते हैं उनके करोड़ों लाखों रुपए में कह सकते हैं कि जो पैकेज आता है महीने का, कह सकते हैं कि दो दो तीन तीन लाख रुपए उनका पैकेज पड़ता है, इस तरह से समझ सकते हैं। तो यह कुछ कंपनियां हैं जैसे गूगल है या टीसीएस जो इन्फोसिस जो अपने नाम देखा है, ये सब देती हैं। देखिए इनमें लिखा भी है कि उन्हें अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा व यूरोप में काम करने और रहने का भी मिल रहा मौका मिल रहा था। पर बीते सोमवार को लोकसभा में मानव संसाधन विकास मंत्री, आप समझ सकते हैं ये डाटा जो लोकसभा में पेश किया गया था कि आपको ऐसे पिछले साल इतना था और जब से शुरू किया गया इंजीनियरिंग की पढ़ाई तब से कितना है और अभी इस समय वर्तमान में कितने सीटें हैं और क्या हाल है, इसके बारे में एक जवाब दिया जा रहा है, मंत्री जी दे रहे हैं, आपको देखिए पढ़ना होगा। लोकसभा में मानव संसाधन विकास मंत्री कौन है? रमेश पोखरियाल निशंक ने एक जवाब से हड़कंप मच गया। क्या मच गया? लोकसभा में प्रश्नकाल जो होता है ना आपका एक घंटे का टाइम कह सकते हैं होता है, शून्यकाल होता है, उसको जीरो टाइम हम कहते हैं, जिसमें कोई भी जो लोकसभा का जो सदस्य होता है वो अपने मंत्रीगण से कोई भी प्रश्न पूछ सकता है उस एक घंटे के अंदर। तो उसी में ये जवाब दे रहे हैं। लोकसभा में प्रश्नोत्तर काल के दौरान उन्होंने बताया कि वर्ष 2017-18 में देश में B.TECH की डिग्री प्राप्त करने वालों की संख्या कितनी है? 7.93 लाख। इसका मतलब हो गया सात लाख तिरानवे हज़ार। कितने क्या की बात किया 2017 और 18 में B.TECH की डिग्री प्राप्त करने वालों की, चाहे वो गवर्नमेंट हो चाहे वो प्राइवेट हो, लाख नौजवानों में से सिर्फ तीन लाख उनसठ हज़ार का ही कैंपस प्लेसमेंट हुआ। वो भी कौन से कह सकते हैं कि छोटी कंपनी हो या बड़ी, सब मिला के तीन लाख उनसठ हज़ार से आठ लाख में से सिर्फ तीन लाख साठ हज़ार लोगों का प्लेसमेंट हुआ और बाकी लोग इधर या आगे की पढ़ाई कर रहे हैं या कह सकते हैं कि बस आगे उसी पे रुके हुए हैं कि आज कंपनी मिल जाए या कल मिल जाए, इस तरह से इंतजार करें। जो कुल उत्तीर्ण विद्यार्थियों का करीब सिर्फ पैंतालीस परसेंट, इसका मतलब हो गया कि सौ परसेंट में से पैंतालीस परसेंट लोगों का अभी तक प्लेसमेंट हो पाया, बाकी पचपन परसेंट लोगों का कोई अता पता नहीं कि कब होगा और होगा कि नहीं होगा, अच्छा मिलेगा कि नहीं मिलेगा। मंत्री महोदय के अनुसार भारत सरकार द्वारा स्थापित व संचालित नामचीन इंजीनियरिंग संस्थाओं में प्लेसमेंट की हालत इतनी बुरी नहीं थी, ये समझिएगा। गौरतलब है कि इंजीनियरिंग कॉलेज में डिग्री लेने वाले सभी विद्यार्थियों को कैंपस प्लेसमेंट मिलने की समस्या ही गंभीर नहीं है, वरन देश के चार हज़ार दो सौ बयासी इंजीनियरिंग कॉलेज की आप समझ सकते हैं कि कितने, अगर बात किया जाए कि पूरे भारत में हर राज्य का मिला के कितने इंजीनियरिंग कॉलेज हैं तो चार हज़ार दो सौ बयासी। अगर टोटल ये यूपी की ही बात करें लगभग यहाँ पे छः सौ सात सौ इंजीनियरिंग कॉलेज है, गवर्नमेंट प्राइवेट और सब मिला के एडेड वेडेड समझ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखा है कि ये कॉलेज की ए आई कह सकते हैं ए आई सी टी सी, ये आपका संभालता है ना, ए आई सी टी सी आपका पूरा डिपार्टमेंट संभालता है, द्वारा आवंटित सीटें थी। अब बमुश्किल आधी भरी पा रही हैं। साल 2017-18 में देश के इंजीनियरिंग कॉलेज की सोलह लाख बासठ हज़ार सीटों में से सिर्फ आठ लाख उन्नीस हज़ार सीटों पर ही एडमिशन हो पाए। तो समझ सकते हैं कि धीरे धीरे कॉलेज भी अब इंजीनियरिंग के बढ़ गए और आगे आने वाला जो सेशन होगा 2020 से लेके 21 का जो सेशन वाला है उसमें कोई भी ना तो सीटें बढ़ाई जाएंगी ना तो कोई कह सकते हैं कि इस कॉलेज के कॉलेज की संख्या बढ़ाई जाएगी, इंजीनियरिंग के लिए बात किया जा रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि 2017-18 में कितनी सीटें थी, सोलह लाख बासठ हज़ार, और इसमें कितना एडमिशन हुआ आपका बता दे रहे हैं कि आठ लाख सिर्फ उन्नीस हज़ार लोगों का एडमिशन हो पाया है। यह कुल आवंटित सीटों में पचास परसेंट के बराबर होगा। सीटों का यह परसेंट कह सकते हैं कि सभी जगह बराबर भी नहीं है, कह सकते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में कॉलेजों में यह दस से तीस परसेंट ही भरा था, स्पष्ट है, इन कॉलेजों के पास संस्थान बंद करने के अलावा कोई भी उपाय नहीं है। आप समझ सकते हैं इसके अलावा कहा जहाँ सोलह लाख, लगभग सोलह लाख साठ हज़ार वैकेंसी है कह सकते हैं, उसमें से सिर्फ आठ, आठ ही लाख लोगों का एडमिशन हो रहा है, तो क्या स्थिति हो सकती है ये आप इसमें जान सकते हैं। देखिए एकदम पूरा विस्तार से दिया गया है, इसमें पढ़ने में समय लगेगा लेकिन आपको पूरी कह सकते हैं कि जो कंप्लीट डाटा होगा आपको यहाँ से मिल जाएगा। मैं और एकदम पूरा समझ दूँ, जो समय लगे उससे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपका जो पूरा डाटा हो आपके सामने आ जाए कि क्या बात है, क्या रियल है, क्या कह सकते हैं कि होता है ना छुपाने वाली, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये डाटा आपके लोकसभा से जो पेश किया गया है, कह सकते हैं कि जो मंत्री हैं रमेश पोखरियाल, उनके द्वारा ये पेश किया गया है और उसको हरिवंश चतुर्वेदी ने अपने शब्दों में इसको लिख के आपके आपके लोग आपके पास पहुँचा रहे हैं। यहाँ पे दिया है कि जहाँ समुचित इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है और लगातार कम एडमिशन होने के कारण आर्थिक तंगी है, इसलिए उन्होंने फैसला लिया कि शैक्षणिक सत्र 2020-21 से इंजीनियरिंग कॉलेजों में नई सीटें या कक्षाएं नहीं बढ़ाई जाएंगी। सीटें बढ़ाने का प्रस्ताव पर अब हर दो साल के बाद विचार किया। इसका मतलब क्या होगा, पहले होता था कि हर साल बढ़ाया जाता था बढ़ाया जाता था, लेकिन अब दो साल पे विचार किया जाएगा कि सीटें बढ़ाई जाएँ या कह सकते हैं कि कॉलेजों की संख्या बढ़ाई जाए, क्योंकि जो भी है उसी में नहीं हो पा रहा तो आप फिर आगे क्या कर दिया जाएगा। देखिए यहाँ पर लिखा भी है, वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से दो हज़ार आठ तक देश के इंजीनियरिंग कॉलेज में कैंपस प्लेसमेंट की समस्याएं अमूमन नहीं आती थी। ऐसा होता नहीं कि लड़के ही कम पड़ जाते थे, कभी-कभी कह सकते हैं कि आज होता ना कि पढ़ते रहिए फिर भी काम कम कंपनी में काम करते, लेकिन अब इतना हो गया कि स्टूडेंट इतने अधिक हो गए हैं कि काम तो कह छोड़िए कि कह सकते हैं कि दो दो साल के बाद भी काम उनको कोई नहीं मिल पा रहा। आईटी और अन्य उभरते उद्योगों की कंपनियां लाखों इंजीनियरिंग की भर्ती करती नहीं, किंतु साल 2008 की विश्वव्यापी मंदी के बाद भारत में इंजीनियरिंग शिक्षा का सूर्यास्त होने लगा। इसका मतलब क्या हो गया कि 2008 के बाद से स्थिति थोड़ा सा डैमेज हुई है, उसके पहले स्थिति सही रहती थी। बावजूद इसके कॉलेजों की संख्या और ए आई सी टी सी द्वारा आवंटित सीटें लगातार बढ़ती रही। मिसाल के तौर पर 2017 में इंजीनियरिंग की कुल सीटें कितनी थी, सिर्फ दो छः लाख थी, समझिएगा। वर्ष 2007 में इंजीनियरिंग की टोटल सीटें समझ सकते हैं कि सिर्फ छः लाख थी और 2012 में यह बढ़कर सिर्फ कितनी हो गई, 12 से 13 लाख हो गई। समझ सकते हैं कि लगभग दोगुना वृद्धि हो गई है सिर्फ इंजीनियरिंग की सीटों की संख्या। यह दुर्भाग्यवश था कि जब जब विश्वव्यापी मंदी में नौकरियां के टोटे हो रहे थे तब ए आई ए आई सी टी सी ने पाँच सालों में दोगुनी सीटें कर दी। इसका मतलब क्या है, 2007 में हमने बताया कि छः लाख और 2012 में वहीं जाके 12 से 13 लाख हो गए। इसका मतलब कि दोगुना हो गया सिर्फ पाँच साल के अंदर। लोकसभा में मानव संसाधन विकास मंत्री ने माना कि मैं आपको और इसको दिखाता हूं जिससे आपको और समझ में आएगा कि क्या कहा गया है कि इंजीनियरिंग की डिग्री धारकों युवाओं के कैंपस प्लेसमेंट का मुद्दा सीधे तौर पर देश की आर्थिक विकास दर से जुड़ा है। आप समझ सकते हैं कि भाई जब आदमी काम करता है तो उससे क्या होगा, जो तो उसको पैसा मिलता है वो खर्च करता है, इससे देश की इकोनॉमी में भी डेवलपमेंट होता है, ग्रोथ होता है। तो जब उसके पास पैसा ही नहीं होगा वो कहाँ पे देश के कह सकते हैं कि बढ़ाने में मदद कर सकता है। अर्थव्यवस्था की मंदी तेजी के कारण इसमें लगातार उतार चढ़ाव आते रहे। यहाँ विचारणीय प्रश्न यह है कि पिछले पंद्रह वर्षों में, कब से पंद्रह वर्ष का क्या लिया गया, ये 2004 से लेकर 2019 में जब देश की आर्थिक विकास दर औसतन सात परसेंट रही तो आखिर क्यों रोजगार के अवसरों में होने वाली बढ़ोतरी लगातार सिकुड़ती चली जा रही। ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, मैं इसका इंतजार करूँगा।
अगर आप लोग अधिक से अधिक इस वीडियो को देखेंगे और अधिक से अधिक शेयर करेंगे तो ये आने वाले समय में कह सकते हैं ये गवर्नमेंट के पास भी जा सकता है वीडियो, क्योंकि जब अगर ट्रेंडिंग में जाता है लगभग 20 से पच्चीस हज़ार लोग इस वीडियो को अगर देखते हैं तो उस पर कह सकते हैं कि जो यूट्यूबर होता है, यूट्यूब जो चैनल होता है उस पर उसका ज़्यादा फोकस होता है, इसलिए उसको आगे से आगे बढ़ाता है, जिससे जो लोग होते हैं, सरकार होता है, उसके पास भी ये वीडियो जाता है, वो देखता है कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो आप लोग अधिक से अधिक इस कह सकते हैं कि क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश करिएगा। इंजीनियरिंग कॉलेज में कैंपस प्लेसमेंट में लगातार गिरावट में कई ऐसे कारण हैं। अब कौन से कारण हैं इसके बारे में बात करेंगे, जिनका संबंध सिर्फ अर्थव्यवस्था की हालत से नहीं, पिछले 25 वर्ष में खासतौर पर उन्नीस सौ पंचानवे और 2012 के बीच ए आई सी टी सी ने नए इंजीनियरिंग कॉलेज के लाइसेंस अंधाधुंध तरीके से बांटे और पहले से चल रहे कॉलेजों की सीटों को बढ़ाने में बहुत उदार रवैया है। आप समझ सकते हैं ना कि आज समझ सकते हैं कि जितने गवर्नमेंट कॉलेज नहीं है उससे लगभग 20 से 25 गुना आप समझ सकते हैं कि क्या है प्राइवेट कॉलेज है। आप अपने क्षेत्र में देख लीजिए, अभी मैं B.TECH की काउंसलिंग करा रहा हूँ, कह सकते हैं यूपी एस डबल ई के कह सकते हैं, उसके हमने काउंसलिंग करा रहे हैं, लेकिन हो क्या रहा है, सिर्फ अगर गवर्नमेंट कॉलेज की मैं बात करूँ पूरे B.TECH में सिर्फ 20 से 22 होंगी, वो भी बहुत ही गिने चुने हैं। और अगर प्राइवेट की बात की जाए तो कम से कम साढ़े तीन सौ आपको मिल जाएंगे। तो यही चीज़ है, आप समझ सकते हैं कि 20 कहाँ पे गवर्नमेंट और साढ़े तीन सौ प्राइवेट। आप तुलना करिए कितना हो रहा है, आप भाग देंगे तो लगभग पच्चीस सौ तीस गुना आपका हो जाएगा। तो यही स्थिति है कि पहले शुरू शुरू में लाइसेंस बांटा गया और जो परसेंटेज होगा धीरे धीरे बढ़ता रहा, लेकिन एक ऐसी स्थिति आई कि इतने इंजीनियर हो गए कि आने वाले समय में दिक्कत हो गया, छांटना मुश्किल हो गया कि कौन किसको अच्छे नॉलेज है और किसको पास कम नॉलेज है। इस अवधि में ऐसा लगा रहा था कि रेगुलेटरी की संस्था को बाजार की शक्तियों के हवाले कर दिया गया है। शायद इस तथ्य पर गंभीरता के साथ विचार ही नहीं किया गया कि भविष्य में भारतीय अर्थव्यवस्था औद्योगिकों में किस तरह से संरचनात्मक परिवर्तन आएंगे जो रोजगार के अवसरों की वृद्धि को धीमा करेगी। वे शायद यह भी भूल गए थे कि पूरी दुनिया में आईटी उद्योग प्रोफेसर हेनरी मूर द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत में चलेगा, जिसके अनुसार माइक्रोचिप की कंप्यूटरिंग शक्ति हर अट्ठारह महीने में दोगुनी हो जाएगी। आप समझ सकते हैं कि आने वाले माइक्रो, उसके बाद नैनो, इस तरह से टेक्नोलॉजी धीरे धीरे आ रही है, जिससे क्या होगा, जो मैन पावर होगी वो कम होगी और जो मशीन चीज़ें होंगी, मशीन जो मशीन हमारी चल रही है टेक्नोलॉजी, उसका यूज़ सबसे अधिक होगा। तो इसीलिए कह सकते हैं कि आज भी सारे काम जो हो गए वो टेक्नोलॉजी पे चल रहे हैं, इसलिए जो व्यक्तियों के काम करने की जो क्षमता है कह सकते हैं कंपनी में वो निकाला जा रहा है, वहाँ पे मैन पावर के जगह पे मशीन के पावर को यूज किया जा रहा है। माइक्रो फिर नैनो, इस तरह से आती रहेगी टेक्नोलॉजी, और जैसे ये आता रहेगा वैसे ही मैं आदमियों की जो संख्या होगी वो हर जगह कम होती जाएगी और आने वाले समय में किसको झेलना पड़ेगा, सिर्फ मानव को ही ये परेशानी झेलना पड़ेगा। अब सवाल यह है कि हालात को सुधारने के लिए मानव संसाधन विकास मंत्रालय, ए आई सी टी सी, कॉलेज प्रबंधन और नियोक्ता कंपनियों क्या कदम उठाएंगी। सबसे ज़रूरी कदम तो यह है कि अगले पाँच वर्षों में औद्योगिक जगत द्वारा इंजीनियरिंग की भर्ती और भविष्य की ज़रूरतों के बारे में रिसर्च के जरिए मालूम किया जाए कि इंजीनियरिंग की अलग अलग ब्रांचों में कितने इंजीनियरों की ज़रूरत होगी। आप समझ सकते हैं ये आ, ये इतना मुश्किल नहीं है या इतना मुश्किल भी नहीं है और इतना आसान भी नहीं है कि इसको हम एनालिस ना कर सकें। ये इनको जो बोर्ड के अधिकारी होते हैं इनको सभी को करना पड़ेगा, सरकार को भी करना होगा, और जो आपके कॉलेज के प्रबंधक और नियोक्ता जो कंपनी है जो लोगों को रोज़गार देती है, उनको भी ये सोचना पड़ेगा, कह सकते हैं। देखिए, चौथी औद्योगिकी क्रांति ने विश्व स्तर पर इंजीनियरों में नए कौशल की ज़रूरत पैदा कर दी। हमें इंजीनियरों के अपने पाठ्यक्रम और शिक्षण प्रविधि में इसके अनुरूप बदलाव करने होंगे। यह काम आसान नहीं होगा। इसके लिए इंजीनियरिंग शिक्षकों को प्रशिक्षण की अधिक सुविधा प्रदान करनी होगी, क्योंकि देखिए ट्रेनिंग, बिना ट्रेनिंग के कोई भी काम हम करते हैं तो होता क्या कि भले हमारे पास नॉलेज होता है, लेकिन अगर हम कभी उसके बारे में अच्छे से प्रैक्टिकल नहीं किए होते तो आगे चल के हम फेल हो जाते हैं। देश में इंजीनियरिंग शिक्षा का कायाकल्प करने का वक्त आ गया है। इसके परंपरागत शाखाओं जैसे सिविल, मैकेनिकल, ये सब आपके ब्रांच दिए हैं। इलेक्ट्रिकल तथा इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग की मांग अब रोजगार के बजाय बाजार में लगभग खत्म हो चुकी है। समझ सकते हैं आपके इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल उतना बहुत ही कम हो चुका है। इसके विपरीत कंप्यूटर साइंस, एरोस्कोप इंजीनियरिंग और मेट्रो कह सकते हैं मेकाट्रोनिक्स अब भी लोकप्रिय बने हुए हैं। चौथी औद्योगिक क्रांति ने आज ऐसी परिस्थिति पैदा कर दी है कि इंजीनियरिंग के हर विद्यार्थी व शिक्षक को नई उभरती और प्रौद्योगिकी जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आप समझ सकते हैं ना कि सारा काम क्या होगा, बस रोबोट के ऊपर हो रहा, सारा काम आदमी के कोई काम ही नहीं, बस क्या होना, बस एक आदमी रहे उसको रोबोट को हैंडल करें। वो कह सकते हैं एक आदमी लगभग 20 से 25 रोबोट को आसानी से चलाएगा, सारा काम रोबोट करेगा तो आदमी के काम ही नहीं है। तो क्या समझ सकते हैं कि कहाँ पे काम मिलने वाला है। Internet of thing, cloud computing, deep learning, machine learning, three D printing, analytics और वर्चुअल रियलिटी जैसे विषय दक्ष विषयों द्वारा पढ़ाए जा रहे हैं। इंजीनियरिंग शिक्षा में हर स्तर पर बुनियादी बदलाव की ज़रूरत है। इस बदलाव का जरूरी हिस्सा यह तो है कि हर इंजीनियर को जीवन भर के लिए विद्यार्थी बनाया जाए, उसे अपने आचार विचार और आचरण में हर समय उद्यमिता व इनोवेशन के अपनाने के लिए प्रेरित प्रशिक्षण किया जाए। आप समझ सकते हो उद्यमिता का मतलब क्या होगा कि स्वयं अपना रोजगार आदमी करे, करने की कोशिश करे, ये निर्भर ना कि सरकार या गवर्नमेंट या प्राइवेट सेक्टर के लोग हमको गवर्नमेंट कोई जॉब देंगे तभी हम करेंगे। अपना आदमी पढ़ लिख के अपना काम अपने कह सकते हैं कि छोटा मोटा रोजगार करने की कोशिश करे। इससे जो होगा आने वाले समय में किसी को परेशानी नहीं होगा, आपको इंतजार नहीं करेंगे यार हम दो साल पहले पढ़ के बैठे थे आज हमको कोई नहीं मिला, तो आप अपना काम कर सकते हैं। अगले तीन दशकों में दुनिया की आबादी 10 से 12 खरब हो जाएगी। आप समझ सकते हैं कि दिन पे दिन हर देश की कह सकते हैं, ये भारत देश की बस प्रॉब्लम नहीं है कि जनसंख्या बढ़े, हर देश में ऐसी प्रॉब्लम आ रही है, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे कनाडा हो या कोई भी ऑस्ट्रेलिया हो, भारत और चीन, तो आप समझ सकते हैं कि क्या स्थिति है। हर रोज़ इंजीनियरों को नई नई समस्याओं के हल ढूंढने होंगे, जिनका सबसे अहम पहलू होगा उनमें से एक मानवीय तत्व होगा जो उन्हें गलत काम करने और मूल्य मूल्यहीनता को अपनाने से रोक सकता है। इसका मतलब क्या हो गया कि जब होता है आदमी के पास कोई काम नहीं होता तो उसके दिमाग में या माइंड में गलत ये कह सकते हैं कि एक तरह से आते रहते हैं कि ये कर लूँ, वो कर लूँ, इसको मार दूँ, इसको छोड़ लूँ, या ये कह सकते हो ना कि चोरी झपटी लगाता। अगर आदमी खुद सोचेगा, अच्छे से काम करने की कोशिश करेगा, जब आदमी को रोज़गार मिलेगा वो बिजी रहेगा, तो ऐसे जो खुरापाती जो काम होते कह सकते हैं वो नहीं करेगा। अगर हम ऐसा कर पाएँ तो इंजीनियरिंग कॉलेजों में प्लेसमेंट अच्छा न होने की समस्याएं कभी पैदा नहीं होंगी। ये एक लेखक का विचार है। अब हम आपसे ये पूछते हैं कि आपके अपने विचार क्या हैं, आप इस वीडियो के नीचे ज़रूर लिखिएगा। लंबा हो कमेंट कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप ज़रूर लिखिएगा और एकदम अच्छे से लिखिएगा जिससे दूसरों को समझ में आए कि हाँ आगे चल के ये करना चाहिए। तो इसी तरह से नए नए अपडेट जानने के लिए आप जो KLD CLASSES का official website है K L D classes dot M L पर, इस पर जाके एक बार और पढ़ सकते हैं। जो डाटा है उसको आप निकाल के अपने पेन और पेपर पर लिख के उस पर विचार विमर्श करिए कि आने वाले समय में क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए कि जिससे हमारा जो प्लेसमेंट हो या जो हमको रोज़गार है वो हमको आसानी से मिल पाए। कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में करिए और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें जिससे आपके जो दोस्त हैं वो B.TECH कर रहे हैं या करने वाले हैं या कर चुके होंगे, उनको पता चले कि जो डाटा है वो क्या है और कैसे किस तरह से होता है। तो इसी तरह से बने रहिए। बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों को KLD CLASSES की ओर से धन्यवाद।